दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हम कुछ दिनों से बराबर कुछ कॉइन्स को डिप में बाय कर रहे थे और जो भी दोस्तों हमने कॉइन डिप में बाय करे हैं उनके प्राइस के बीच में अगर आप इस समय चेक करोगे तो आपको अच्छा खासा यहाँ पे वॉल्यूम देखने को मिला होगा, जिनमें से सबसे हमारा जो बेस्ट और फेवरेट प्रोजेक्ट था वो हमारा बिटकॉइन था। और बिटकॉइन को लेकर मैंने बराबर आपको वीडियो बना के अपडेट भी करा कि आपको कोई और प्रोजेक्ट नहीं लेना, बस सिर्फ एक बिटकॉइन पे फोकस करो, क्योंकि बिटकॉइन को लेकर बहुत बड़ी अपडेट्स आने वाली है। तो जिन जिन लोगों ने यहाँ पे इस चीज़ को फोकस करा है और मेरी एक भी वीडियोज़ को देखकर आपने बिटकॉइन पर ही कम से कम ट्रेड करी है तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ होगा। अब यहाँ पर रीज़न समझेंगे क्यों यहाँ पे ऐसा क्या हुआ कि अपना जो बिटकॉइन है इसका प्राइस एक अच्छा खासा मूवमेंट हुआ, लगभग छत्तीस हज़ार डॉलर तक की यहाँ पे जो रेंज है उसमें आ गया, जो कि कहीं ना कहीं तीस हज़ार की रेंज में नहीं जा रहा था। तो ऐसे क्या अपडेट आए कि इन अपडेट की वजह से आपका जो बिटकॉइन है सिर्फ एक मंथ के अंदर में एक अच्छा खासा मूवमेंट ले चुका है। यानी आप कह सकते हो कि इसका जो प्राइस है छत्तीस हज़ार की एवरेज तक जाना स्टार्ट कर चुका है। और करंटली देखा जाए तो आप देख सकते हैं कि वन मंथ में ये लगभग छब्बीस हज़ार डॉलर से लेकर छत्तीस तक का यहाँ पे सफ़र इसने तय कर दिया है। तो यानी कि सीधा सीधा दस हज़ार डॉलर की बात हो रही है, यानी इतना बड़ा चेंजेस है सिर्फ यहाँ पे एक मंथ के अंदर में। ऑलमोस्ट अगर परसेंटेज में बात करिए तो तीस परसेंट का रिटर्न सिर्फ एक मंथ के अंदर में इसने दे दिया अपने होल्डर्स को, जिन लोगों ने इसमें ट्रेड करी थी या फिर जिन लोगों ने एक मंथ पहले बिटकॉइन में बाय करी है उन लोगों को अगर देखा जाए तो इस समय ऑलमोस्ट जो है थर्टी परसेंट का प्रॉफिट वो लोग ले चुके हैं। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये मेन जो पंप आया है ये सिर्फ सात दिन के अंदर में ही आया है, क्योंकि इसी के अंदर में मेन यहाँ पे यहाँ पे इसका प्राइस फ्लैक्चुएट करा है, बाकी बीच में तो थोड़ा सा करके डाउन और ऊपर वगैरह वही चल रहा था। अगर देखा जाए तो बाईस परसेंट का रिटर्न यहाँ पे लगभग इसने सिर्फ सात दिन के अंदर में दिया है। तो ऐसे क्या अपडेट आए कि जिस वजह से प्राइस के बीच में इतना बड़ा फ्लैक्चुएशन आया, पहले इसको समझते हैं, फिर हम देखेंगे मार्केट में क्या क्या और अपडेट आ रही हैं। और इससे पहले अगर आपने हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं करके रखा तो आप कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सी अपडेट मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर देता हूँ और कुछ वीडियोस नहीं बना पाया हूँ। जैसे आपको पता होगा कि बहुत रोज़ वीडियो नहीं आई, रीज़न था कि यहाँ पे आपको पता है दुर्गा पूजा है, तो हमारे यहाँ पे भारत में देखा जाए दुर्गा पूजा का बहुत बड़ा महत्व है और मार्केट भी कोई खास ऐसा मूवमेंट नहीं कर रहा था, तो इस वजह से ज़्यादा एक्टिविटी को मैंने चेक नहीं करा और हमने ऑलरेडी जो है बाइंग पहले से बना रखी है, उन्हीं को फिलहाल हम होल्ड कर रहे हैं। तो आपको तो पता ही है कि मैं ज़्यादातर जो बाइंग बनाता हूँ सिर्फ स्पॉट पेयर में ही करता हूँ, क्योंकि मेरा यहाँ पर मानना है कि स्पॉट पेयर मेरे लिए बेस्ट है और मैं इससे हमेशा प्रॉफिट बनाता हूँ। पर चांसेस हैं कि बहुत लोगों ने इस समय कोशिश करी होगी फ्यूचर ट्रेड करने की। तो फ्यूचर ट्रेड का सीन क्या हुआ है ट्वेंटी फोर आवर में लगभग तीन सौ पचास मिलियन, यानी अंदाज़ा लगा सकते हो तीन सौ पचास मिलियन डॉलर का जो फंड है वो लगभग ट्वेंटी फोर आवर में लोगों का लूटा गया, यानी लोग लिक्विडेट हो गए। अब यहाँ पे सिर्फ तीन चार अपडेट की वजह से हुआ है मार्केट में। तो मैं आपको हमेशा कोशिश करता हूँ कि आपको अपडेट करता चला जाऊँ कि आपको फ्यूचर रेट से थोड़ा दूर रहना, जो कि कहीं ना कहीं आपके फंड के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक रहेगा। आप उससे एक बार प्रॉफिट बनाओगे पर अगली बार आपको वहाँ पर लपेटे में ले लेगा, यानी कि आपको एक दो बार प्रॉफिट हुआ तो उसके बाद आपको उसमें खींचने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बन जाती हैं। पर स्पॉट पेयर का सीन ऐसा है कि वहाँ पे अगर आपने कुछ बाइंग बनाती है, अब मानता हूँ कि अगर आपने बिटकॉइन को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के एवरेज पे भी बाय करा, अगर उसका प्राइस यहाँ पे डाउन होकर बीस हज़ार पे आ गया, यानी ट्वेंटी के के आसपास आ गया, तो आपको उसमें एक चीज़ रहेगी कि लॉस नहीं होगा। आप उसको अगेन कुछ देर होल्ड करोगे तो आपका यहाँ पे पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार चालीस हज़ार भी चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ये हमने बाइंग बनाई है डायरेक्ट एक एसेट को बाय करा है। अब यहाँ पे फ्यूचर डे क्या हो जाता है कि जिसमें आप हम प्रेडिक्ट करते हैं कि ऐसा हो सकता है तो हम प्रॉफिट होगा और ऐसा नहीं होगा तो हम लॉस कर जाते हैं। तो इन वजह से आपको थोड़ा सा सोच समझ कर चलना है और टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं करा तो मस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि यहीं पे आपको हर एक अपडेट मिलने वाली है। अब हम समझते हैं कि आखिरकार मार्केट में ऐसा क्या हुआ कि प्राइस जो है बिटकॉइन का बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट करा और प्राइस के बीच में बहुत बड़ा पंप आया। तो एक तो दोस्तों सबसे बड़ी अपडेट आई है, वो आई है कोर्ट से। दोस्तों आपको बताया कि यहाँ पे कुछ दिन पहले एक बहुत बड़ी फर्म थी जिसने यहाँ पे गवर्नमेंट को बहुत बड़ा अपडेट भी करा कि यार इसमें जो चेंजेस है एस ई सी अपनी मनमानी कर रहा है, कुछ चीज़ों को लेकर वो अच्छे से चेक नहीं कर रहा और इसको पेंडिंग में डालता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसे ही यहाँ पे ग्रे स्केल नाम का बहुत बड़ा फर्म है। तो ग्रे स्केल ने यहाँ पे सीधा सा कोर्ट में जाके केस कर दिया कि यहाँ पे ये लोग जो है हमारे साथ कोई भी कोऑपरेट नहीं कर रहे, यहाँ पर हमें कोई भी जो सुविधा नहीं प्रोवाइड कर रहे, जो कि एक सरकारी अगर कोई कंपनी है तो उसको अच्छे से निष्पक्ष होकर यहाँ पे जांच करनी चाहिए। और अगर उस चीज़ से लोगों का बहुत बड़ा बेनिफिट है, जैसे ई टी एफ से बहुत लोगों का बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि प्राइवेट जितने भी सेक्टर्स में कंपनीज हैं तो उनको कहीं ना कहीं जो है ई टी एफ से ट्रेड करने का मौका मिल जाएगा। तो यहाँ पे इस वजह से जो है उन लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रेडिक्ट करी कि बहुत जल्दी इस चीज़ को लेकर करना चाहिए। तो जब उन्होंने कोर्ट में जाकर इस चीज़ को लेकर बात करी तो कोर्ट ने साफ बोल दिया कि अब एस ई सी को जल्द से जल्द इस पर फुल जांच करनी है, निष्पक्ष जांच करनी है और यहाँ पे री जांच करनी है। तो इसको लेकर जैसे यहाँ पे बताया तो अब यहाँ पे ई टी एफ जो है मनमानी नहीं कर सकता। इन ई टी एफ के बीच में जो एस ई सी का सीन है कि मनमानी वाला वो यहाँ पे कमने वाला है और अब वो निष्पक्ष होकर इसकी जाँच करेगा, क्योंकि यहाँ पे कोर्ट ने साफ से बोला है कि अब इसकी अच्छे से जाँच पड़ताल करके हमें यहाँ पे सबमिट करो। तो इस वजह से यहाँ पे इनको रिपोर्ट अब जो है सबमिट करनी पड़ेगी। तो इससे अब जो प्रेडिक्शन वाले हैं, जो भी लोग प्रेडिक्ट कर रहे हैं, उन लोगों का कहना है कि इससे अब जो है जैसे जैसे प्रेडिक्ट होगा तो मोस्टली जो चांसेस हैं कि अब जल्दी से जल्दी जो जितने भी ई टी एफ अप्लाई हुए हैं उनको अप्रूवड करने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा आ रही हैं। तो ये तो दोस्तों आप सोचोगे कि यार इस अपडेट से तो फिलहाल पहले भी ऐसी अपडेट आती थी तो उससे इतना बड़ा फ़र्क नहीं पड़ा, बट इस समय ऐसा क्या हुआ कि लगभग आपका बिटकॉइन लगभग पैंतीस हज़ार डॉलर तक चला गया। तो इसके पीछे है यहाँ पे ब्लैक रॉक का सीन। ब्लैक रॉक को दोस्तों इस समय नास्डाक नाम की एक यहाँ पे कह सकते हो फर्म है जहाँ पे उसको एक परमिशन मिली है कि वहाँ पे जितनी भी ट्रेड वगैरह वगैरह मतलब उसको यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। यानी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे न्यूज़ वगैरह। तो ये रहा दोस्तों आपका पूरा सीन जो कि यहाँ पे अभी कॉइन टेलीग्राफ की वेबसाइट पे पोस्ट है, जाके आप रीड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आपको सारा कुछ देखने को मिल जाएगा कि ब्लैक रॉक का जो स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ है उसको फिलहाल जो है लिस्ट कर दिया गया नास्डाक के जो ट्रेड क्लीनिंग फर्म होती है वहाँ पे इसको ऐड कर दिया गया। तो जैसे ही यहाँ पे इस चीज़ को ऐड करा गया तो ये कहीं ना कहीं क्रिप्टो को लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव अपडेट आ गया। अब आप बोलोगे कि यार इससे क्या बड़ा फर्क पड़ेगा, ब्लैक रॉक क्या है? तो इस चीज़ को लेकर जो लोग जानते हैं ब्लैक रॉक को लेकर उन लोगों को अच्छे से पता है कि ब्लैक रॉक है क्या। इसका सीन सिंपल सा इतना आप अंदाजा लगा लीजिएगा कि ये टेन ट्रिलियन डॉलर को इकल्ला यहाँ पे जो है आप कह सकते हो देख रेख करता है और यहाँ पे इसी के पास पूरी देख रेख की पावर है। जैसे मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, जिन लोगों को ट्रिलियन डॉलर बहुत कम लगता होगा तो मैं आपको अंदाज़ा यहाँ से दिखाता हूँ कि आप यहाँ से मल्टीप्लाई करके देख लीजिए कि इस समय जितना भी अपना क्रिप्टो मार्केट में पैसा लगा हुआ है, जिन लोगों ने ट्रेडिंग कर रखी है, तो ऑलमोस्ट जो है one point twenty seven ट्रिलियन डॉलर के अराउंड का ही यहाँ पे टोटल मार्केट में पैसा, जिसमें से आपने बिटकॉइन में ट्रेड करी या फिर जिन लोगों ने भी इसमें ट्रेड करके रखी है, तो इतना ही अमाउंट सिर्फ ट्रेड है क्रिप्टो मार्केट में। बाकी मोस्टली आप अंदाज़ा यहाँ से लगा सकते हैं कि जो ब्लैक रॉक है उसके पास अकेले के पास जो पैसा यहाँ पे वो देख रेख करता है तो वो टेन ट्रिलियन डॉलर है, जो कि कहीं ना कहीं अपने आप में देखा जाए तो हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट की जितनी भी आप कह सकते हो सर्विसेज चल रही हैं, जीडीपी को भी अगर आप देखोगे तीन, तीन बार गुना कर दोगे जीडीपी को तो जाकर आपका यहाँ पे दस ट्रिलियन डॉलर के अराउंड में पहुँचेगा, जो कि करंटली यहाँ पे अपडेट है। अब अगर देखा जाए तो मुकेश अंबानी जैसे और बड़े बड़े जितने अमीर आदमी हैं उनको भी अगर आप काउंट करोगे, उनकी जो संपत्ति है उसको पाँच सात बार गुना भी कर दोगे तो भी जो है ये नंबर नहीं पहुँच पाएगा। तो इस वजह से जो नास्दाक का अपडेट आया तो बिटकॉइन को लेकर जब ईटीएफ आया है तो ईटीएफ का मतलब साफ है कि वो बिटकॉइन को लेकर है फिलहाल, इसीलिए सिर्फ बिटकॉइन में ज़्यादा फर्क आया। बाकी जो दूसरे प्रोजेक्ट हैं उनमें कोई वैसा जो बैकअप है देखने को नहीं मिला, वैसे थोड़ा थोड़ा मार्केट में अमाउंट आना स्टार्ट करा। तो जैसे ही अपडेट आई तो जितने भी यूएसडीटी लोगों के पास थे, लोगों ने प्राइवेट वॉलेट से निकालना स्टार्ट करा और उसको यहाँ पे एक्सचेंज में डालना स्टार्ट करा और बहुत लोगों ने बाइंग बनाई और इस वजह से कहीं ना कहीं मार्केट जो है आपका बहुत ज़्यादा उछल गया और एक अच्छा खासा बैकअप आना स्टार्ट कर गया। तो ये है रीज़न मार्केट में पंप को लेकर जो कि करंटली फ्लैक्चुएशन आ रही है। तो करंटली एक चीज़ तो क्लियर हुई कि एक बार तो यहाँ पे जो ब्लैक रॉक है उसको परमिशन मिल गई, अप्रूवल मिल गया है। अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में क्या क्या एक्टिविटी होती है जिससे कहीं ना कहीं बड़ा फर्क हमें देखने को मिले। अगर यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिंपल सा नास्दाक की एक क्लीनिंग फर्म ने जब उसको ऐड करा तो यहाँ तक मार्केट बढ़ा है। और अगर कहीं गलती से जो है आपके एस ई सी ने बोल दिया कि यहाँ पे भाई हमने इसको अप्रूव कर दिया, तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बिटकॉइन का प्राइस फिफ्टी थाउजेंड डॉलर को भी टच करना कोई बड़ी बात नहीं होगी, जो कि करंटली यहाँ पे इस समय डाटा निकल के आ रहा है। बस अब यहाँ पे एक ही चीज़ है कि जैसे हम बोलते हैं हमेशा से कि लॉन्ग टाइम वाले ट्रेडर बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाने वाले हैं। इवन हमने भी अच्छी खासी प्रॉफिट बनाई है, जिसमें आपको थोड़ा पोर्टफोलियो दिखाता हूँ। तो ये रहा दोस्तों मेरा थोड़ा सा पोर्टफोलियो, जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि ये रहा अपना बिटकॉइन। बिटकॉइन की जो वैल्यू है मेरी अप्रॉक्स अभी डेट में शो कर रही है एक लाख पैंसठ हज़ार सात सौ लगभग रुपए का राउंड पड़ रही है। अब ये मेरा सिर्फ एक पोर्टफोलियो है, इसके साथ में मेरा बाइनेंस में है, साथ में मैं कुछ अदर एक्सचेंजेस में भी फंड रखता हूँ। और मैं आपको भी अपडेट यही करना चाहूँगा कि अगर आपके पास भी पैसा है क्रिप्टो में ट्रेड आपने करके रखा हुआ है तो उस पैसे को जो आपको चार पांच जगह पे रखना होगा, यानी एक ही एक्सचेंज में मत रखिएगा, क्योंकि अगर आप एक एक्सचेंज में पैसा रखते हैं तो आपको पता है कि मार्केट में कभी भी कोई बड़ी अपडेट आ जाती है तब हमारा पैसा जा सकता है। तो इस समय अगर मैं आप देखोगे मेरा पोर्टफोलियो तो यहाँ पे 420% अभी तक टोटल गेन हो चुका है, जिसमें से हमारे कुछ प्रोजेक्ट अच्छे खासे दूसरे बूस्ट भी हुए हैं। तो अभी डेट में ये मेरा एक सेकेंडरी एक्सचेंजेस था जिसमें मैंने कोई मोटा इन्वेस्टमेंट नहीं करा था, छोटा मोटा इन्वेस्टमेंट करके छोड़ दिया था। और अगर आप करंटली देखोगे तो अपनी जो बाइंग है वो लगभग इस समय तक चार गुना हो चुकी है, यानी जो हमने बाइंग बनाई थी वो लगभग फोर एक्स हो चुकी है। अब यहाँ पे देख सकते हो साफ साफ कि छत्तीस हज़ार लगाए हैं हमने और हमारे पास जो वैल्यू है वो लगभग चार सौ बीस परसेंट हो चुकी है, जिसकी करंट वैल्यू यहाँ पे हो जाती है एक लाख अट्ठासी हज़ार के अराउंड। और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं थोड़े थोड़े प्रोजेक्ट। तो मैं किसी को ये नहीं कहूँगा कि मैंने ये प्रोजेक्ट बाय करे तो आप भी इसको करंटली बाय कर लो, पर एक चीज़ है कि भाई बिटकॉइन को लेकर तो हमेशा मैं आपको अपडेट करता रहा हूँ कि यहाँ पे इन पे फोकस करते रहो। तो बाकी जैसा जैसा सीन रहेगा तो मैं बताता रहूँ और कब बाय और सेल करना है ये सारा कुछ मैं अपडेट करूँगा। तो इसके लिए मेक श्योर टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि फ्री है, कोई चार्जेस नहीं, कोई फीस नहीं है। तो डेफिनेटली टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो लेकर।